कि इस वीडियो में आपको बताऊंगा रीच को जैंट के बेंचमार्क परफॉमेंस के बारे में तो पहला बेंचमार्क जो मैं रन करूंगा वो है अन्टू-टू पहले इस टेस्ट को रन करते हैं तो यह है रीच को जैंट का अन्टू-टू स्कोर 20,034 वैसे ऐसे फोनों पर बेंचमार्क टेस्ट चलाने का कोई फायदा नहीं है क्योंकि हमें पता हो लास्ट ही आएंगे तो मैं ऐसे ही इंफोर्मिशन के तौर पर अगर किसी को जानना हो कि फोन का अन्टू-टू-टू-बेंचमार्क स्कोर क्या है तो उसके लिए मैं दिखा रहा हूं रेंकिंग देखें तो जैसा कि मैंने का लास्ट ही आएंगे हमेशा ऐसे फोन और अब मैं आपको दिखाऊंगा इसकी फुल सिस्टम इंफोर्मिशन तो इसमें पुराना आर्म कोटेक्स एसेवन प्रोसेसर है और माली 400 MP जीप्यू है और जैसा कि अब देख सकते हैं 965 MB RAM है जिसमें से 580 MB free है CPU सिर्फ 32 bit सपोर्ट करता है 64 and 32 bit दोनों नहीं और रेजलीशन जैसा कि आप देख सकते हैं WVGA 480 i800 मैं आपको दिखा देता हूं कितनी टच पॉइंट यह सपोर्ट करता है बस दो जैसा कि आप देख सकते हैं बस दो और सेंसर के नाम पर इसमें एक्सेलरेशन प्रॉक्सिमिटी इसके बॉक्स में जी सेंसर भी लिखा दा कि अवलेवल है लेकिन इसमें यह नहीं दिखा रहा है अब दूसरा टेस्ट टन करते हैं दूसरा टेस्ट जो में चलाओंगा हो है गीक बैंच तो गीक बैंच 3 में रीच कोजेट ने स्कोर किया है तीन चोर स्फस्ट सिंगल कोर स्कोरर और नौ सो चपन मल्टी कोर स्कोर अगर उसको कंप्यर करें चार्न है तो इसमें जे गलक्सी नेकसस से ऊपर आया है तो ये एक खुशी की बात है आप कह सकते हैं खेरा मैं आपको इसकी बैटरी इंफर्मिशन देजेता हूं हमने जब अभी से पहले मैं थोड़ी देर पहले गेम खेलना चालूगी आता इस पर तब उस टाम पर टाइम हुआ था चार हाफ से थोड़ी कम है उस ब्राइटनेस देवल्प है और वाइफाई ओन था हर टाइम इसने 14 और अब 15 परसेंट लूज किये हैं 15 परसेंट इसका मतलब है लगबग एक घंटे में लगबग 20 परसेंट बैटरी लूज करता है अगर आप इसमें गेम खेल है और यह ऐसे बै इस वीडियो में आपको बताऊंगा वीच को जैंट के बैंचमार्क पर्फोर्मेंस के बारे में तो पहला बैंचमार्क करूंगा वह है अन्तूतू पहले इस टेस्ट को रण करते हैं प्रॉक्सिमिटी इसके बॉक्स में जी सेंसर भी लिखा था कि अवलेवल है लेकिन इसमें यह नहीं दिखा रहा है नौट सपोर्टेट जार इसको खेर अब दूसरा टेस्ट रं करते हैं दूसरा टेस्ट जो में चलाऊंगा हो है गीक बैंच तो गीक बैंच थ्री में रीच कोजेट ने स्कोर किया है तीन सो भी सिंगल कोर स्कोर और 956 मल्टी कोर स्कोर अगर उसको कंपेर करें तो मोटो जी से भी कम पर खेजी सब फोन इससे जाना महंगे है तो जैसा कि मैंने का इसको कंपेर करने का इस पर बैंच मार्ण करने का कोई यह मतलब नहीं क्योंकि हमें पता है यह में से लास्ट ही आएगा वेल इसमें यह गलक्सी नेक्सस से उपर आया है तो यह एक खुशी की बात है आप कह सकते हैं खेरा मैं आपको इसकी बैटरी इंफर्मिशन देता हूं हमने जब अभी से पहले मैं थोड़ी देर पहले गे जीपीव है और जैसा कि अब देख सकते हैं 965 MB RAM है जिसमें से 580 MB free है CPU सिर्फ 32-bit सपोर्ट करता है 64 and 32-bit दौनों नहीं और रेजलीशन जैसा कि आप देख सकते हैं सब्सक्राइब आपको दिखा देता हूं कितनी टच पॉइंट यह सपोर्ट करता है बस दो जैसा गया आप देख सकते हैं बस दो और सेंसर के नाम पर इसमें एक्सेलरेश्चन तो यह है रीच कोजेंट का अन्तूतू स्कोर 20,034 वैसे ऐसे फोनों पर बेंचमार्क टेस्ट चलाने का कोई फायदा नहीं है क्योंकि हमें पता हो लास्ट ही आएंगे तो मैं ऐसे इंफोर्मिशन के तौर पर अगर किसी को जानना हो कि फोन गया अन्तूतू बेंचमार्क स्कोर क्या है तो उसके लिए मैं दिखा रहा हूं कि रेंकिंग देखें तो जैसा कि मैंने का लास्ट ही आएंगे हैं हमेशा ऐसे फोन और अब मैं आपको दिखाऊंगा इसकी फुल सिस्टम इंफोर्मिशन तो इस